क्या बिना कोविड के लोगों को काला फंगस हो सकता है? विशेषज्ञ बताते हैं, स्वस्थ लोगों को काले कवक के बारे में चिंता नहीं करनी चाहिए, लेकिन उच्च रक्त शर्करा वाले लोगों को सतर्क रहना चाहिए क्योंकि उन्हें संक्रमित होने का अधिक खतरा होता है, भले ही उन्हें कोविड न हो। भारत में कोविड उन्नीस रोगियों में म्यूकोर्मिकोसिस या black fungus के मामलों में तेज वृद्धि के बीच विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि यह फंगल संक्रमण कोविड के बिना भी हो सकता है और इसलिए जिनके पास उच्च रक्त शर्करा का स्तर है उन्हें सतर्क रहना चाहिए। यह एक संक्रमण है जो कोविड से पहले भी मौजूद था। काले कवक के बारे में मेडिकल छात्रों को जो सिखाया जाता है वह यह है कि यह मधुमेह के लोगों को संक्रमित करता है जिन्हें अनियंत्रित मधुमेह है। अनियंत्रित मधुमेह और कुछ अन्य महत्वपूर्ण बीमारी के संयोजन से काला कवक हो सकता है। नीति आयोग स्वास्थ्य के सदस्य वी के पॉल ने कहा, मधुमेह की गंभीरता के बारे में बताते हुए जो काले कवक की चपेट में आता है, डॉ पॉल ने कहा कि रक्त शर्करा का स्तर 700 ऋण 800 तक पहुंच जाता है, एक स्थिति जिसे चिकित्सकीय रूप से मधुमेह केटोएसिडोसिस के रूप में जाना जाता है। काले कवक का हमला बच्चों या वृद्ध लोगों में होना आम है। मधुमेह, ठंडी ऑक्सीजन, बिना धोए मास्क। एम्स के डॉक्टर ने काले फंगस के मामलों में वृद्धि के कारणों की सूची दी। निमोनिया जैसी कोई अन्य बीमारी स्थिति को बढ़ा देती है। अब कोविड है जिसका प्रभाव स्वयं है, फिर स्टेरॉइड का उपयोग आता है। इन सभी ने स्थिति को बढ़ा दिया है, लेकिन संक्षेप में कोविड के बिना लोग स्वस्थ लोगों को इस संक्रमण के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है। एम्स के डॉ निखिल टंडन ने कहा है कि जिन लोगों की प्रतिरक्षा कमजोर होती है उन्हें केवल अधिक जोखिम होता है। ऐसा हो सकता है कि महामारी की दूसरी लहर में कोविड संस्करण ने पहली लहर की तुलना में प्रतिरक्षा पर अधिक हमला किया है। यही वजह है कि म्यूकोर्मिकोसिस के इतने सारे मामले सामने आ रहे हैं। इसके अलावा स्टेरॉइड का बड़े पैमाने पर उपयोग किया गया है यह लहर, लेकिन उचित जांच के बिना निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कह जा सकता है, डॉ टंडन ने कहा। रविवार को हरियाणा में काले कवक के मामलों की कुल संख्या बढ़कर तीन सौ अट्ठानवे हो गई, जिसमें गुरुग्राम में अधिकतम एक सौ सैंतालीस मामले दर्ज किए गए। केरल ने चार black fungus की मौत की सूचना दी, जबकि उत्तराखंड ने म्यूकोर्मिकोसिस को महामारी घोषित किया। मध्य प्रदेश के जबलपुर में शनिवार को सफेद कवक का एक मामला सामने आया, जिसे डॉक्टरों ने इलाज योग्य और सामान्य बताया है। ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर।